हे एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? सो, 2021 में Supreme Court ने दे दिया अपना एक और Landmark Judgement, और ये जजमेंट उन्होंने दिया है House Arrest के कॉन्सेप्ट को लेके, जिसमें उन्होंने कंसिडर किया section 167 of Criminal Procedure Code. So जानेंगे जजमेंट कहता क्या है, वीडियो पूरा देखिएगा। सो सेक्शन 167 ऑफ सीआरपीसी मेनली बात करता है कस्टडी के कॉन्सेप्ट को लेके। यहाँ पे टू टाइप्स की कस्टडी हमें देखने को मिलती है। पहली कस्टडी है पुलिस कस्टडी। इसमें एक प्रिजनर या एक ऑफेंडर को रखा जाता है पुलिस रिमांड में, पुलिस लॉकअप में। जुडिशियल कस्टडी पुलिस कस्टडी से थोड़ी अलग होती है। बेसिकली यहाँ पे प्रिजनर या ऑफेंडर को रखा जाता है मैजिस्ट्रेट के अंडर ऑफ कंट्रोल। सो आगे अगर हम चलते हैं, इस जजमेंट का नाम एक बार हम देख लेते हैं, Gautam Navlakha versus National Investigation Agency. ये जजमेंट आया था और ये केस डिसाइड हुआ था ट्वेल्थ मई 2021 को। बेसिकली ये केस काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर आप जुडिशरी यहाँ पे परस्यू करना चाहते हैं और आप अगर कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम देना चाहते हैं। आगे अगर हम चलते हैं, Supreme Court ने यहाँ पे अपनी कुछ बातें बोली हैं। House Arrest का कॉन्सेप्ट जो है वो एक पार्ट है कस्टडी का। Supreme Court यहाँ पे ये कहते हैं, जो कि कवर होता है under section 167 of CrPC. Supreme Court यहाँ पे ये भी मेंशन करते हैं कि अभी तक कोर्ट का ऐसा कोई एंगेजमेंट नहीं हुआ है कि उन्हें House Arrest देना पड़े किसी प्रिजनर को, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि कोर्ट के पास पावर नहीं है कि वो House Arrest नहीं दे सकती। कोर्ट के पास बिल्कुल ये पावर है और यहाँ पे House Arrest कोर्ट कस्टडी के रूप में इसलिए दे सकती है क्योंकि कस्टडी के जितने भी यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स हैं वो टोटली मैच करते हैं House Arrest के इंग्रेडिएंट्स के साथ, जो कि कवर होते हैं अंडर सेक्शन 167 ऑफ सीआरपीसी। आगे अगर हम चलते हैं, कोर्ट यहाँ पे कुछ चीज़ें ऑब्जर्व करता है। आप देख सकते हैं सेक्शन 167 बेसिकली अप्रोप्रिएट केसेस में कोर्ट को पूरी पूरी ये ओपन पावर देता है कि कोर्ट यहाँ पे ग्रांट कर सकते हैं House Arrest को किसी भी प्रिजनर को बेसिकली यहाँ पे। लेकिन कोर्ट कुछ क्राइटेरिया अपने सेट करके रखता है जिसके अकॉर्डिंग वो कुछ यहाँ पे चीज़ें देखेंगे, जैसे कि एज क्या है प्रिजनर की, हेल्थ कंडीशन क्या है प्रिजनर की, एंटीसीडेंट ऑफ द एक्यूज क्या है, बेसिकली यहाँ पे प्रिजनर का जो पास्ट रिकॉर्ड है वो कैसा है, यहाँ पे नेचर ऑफ द क्राइम देखा जाएगा। सो, यहाँ पे नीड देखी जाएगी कि किस किस तरीके की और कस्टडी मांगी है प्रिजनर ने अपने ऑफेंस के लिए, और यहाँ पे ability to enforce the terms of the house arrest, और यहाँ पे प्रिजनर लायक भी है कि उसे House Arrest दिया जाए या नहीं। यहाँ पे और सारी कंडीशंस देखी जाएंगी और एक बार ये सारी कंडीशंस फुलफिल हो जाती है, सारे क्राइटेरिया फुलफिल हो जाते हैं, तो उसके बाद कोर्ट के पास ये ओपन पावर है कि वो House Arrest दे सकता है किसी भी प्रिजनर को under section 167 of Criminal Procedure Code. आगे अगर हम चलते हैं, बेसिकली Supreme Court ने इस जजमेंट को सुनाते टाइम कुछ इश्यूज नोटिस किए थे। आप देख सकते हैं यहाँ पे Supreme Court कहते हैं कि ओवर क्राउडिंग बहुत बढ़ गया है इंडिया में, जो जेल्स हैं उसमें, प्रिजन्स है बेसिकली। यहाँ पे ओवर क्राउडिंग का मतलब होता है कि कुछ कैपेसिटी, जैसे एक जेल में 10 लोगों की कैपेसिटी है लेकिन 10 लोगों से ज़्यादा वहाँ पे प्रिजनर अभी रह रहे हैं, तो ये चीज़ काफ़ी देखने वाली है क्योंकि as we are in a state of emergency, as we are in an era of COVID nineteen pandemic, so ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि कुछ टाइम पहले Supreme Court ने ये चीज़ भी मेंशन की थी कि जिन लोगों को, जिन प्रिजनर्स को यहाँ पे छोड़ा जा सकता है उसे हमें रिलीज कर देना चाहिए। सो यहाँ पे जो दूसरा इशू है जो Supreme Court मेंशन करते हैं बेसिकली वो है मेंटेनेंस कॉस्ट ऑफ प्रिजन्स। आप देख सकते हैं यहाँ पे सालाना जो प्रिजन्स होती है, जो जेल्स होती हैं बेसिकली उनके मेंटेनेंस पे, उनकी देख रेख पे कई करोड़ों रुपए खर्च होते हैं। उसका एक एस्टिमेट यहाँ पे लगाया गया, आप देख सकते हैं six thousand eight hundred and eighteen crore rupees, इतने रुपए एनुअली खर्च होते हैं प्रिजन्स की जो मेंटेनेंस के ऊपर है उसको लेके। आगे अगर हम चलते हैं, अगर हम House Arrest यहाँ पे देने लग जाते हैं, Supreme Court अगर यहाँ पे या कोर्ट्स अगर यहाँ पे House Arrest देने लग जाते हैं प्रिजनर्स को और ऑफेंडर्स को, तो क्या क्या यहाँ पे एडवांटेजेस हैं, क्या क्या यहाँ पे बेनिफिट निकल के आते हैं। बेसिकली पहला एडवांटेज आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो ये ओवर क्राउडिंग की जो प्रॉब्लम है उसे सॉल्व कर देगा। ऑब्वियस सी बात है, जब लोग अपने घरों में ही अरेस्ट होने लग जाएंगे जेल्स के इंस्टेड, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं ओवर क्राउडिंग भी बिल्कुल कम हो जाएगी और ये कहीं ना कहीं हेल्पफुल भी है कोविड नाइन्टीन के पेंडेमिक को ध्यान में रखते हुए। नीचे अगर हम आते हैं, helps in overcoming the maintenance cost, जितने कम प्रिजनर्स यहाँ पे होंगे जेल्स में और जितने ज़्यादा प्रिजनर यहाँ पे House Arrest में होंगे तो उसको लेके मेंटेनेंस कॉस्ट भी यहाँ पे प्रिजन्स की कम आएगी। लेकिन यहाँ पे एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, चलिए एक बार को House Arrest दे भी देता है कोर्ट, तो यहाँ पे प्रॉपर सुपरविजन भी रखनी पड़ेगी हमें उन्हीं प्रिजनर्स पे, क्योंकि हमें यहाँ पे ये ध्यान रखना पड़ेगा कि वो प्रिजनर्स, वो ऑफेंडर्स अपने घर से भाग ना जाएं, एस्केप ना कर पाएँ, तो ये प्रॉब्लम भी कहीं ना कहीं सामने आ सकती है। सो अब बात करते हैं जो House Arrest का कॉन्सेप्ट है ये फ्यूचर में कैसे बेनिफिशियल है इंडिया को लेके। यहाँ पे हम अगर हिस्ट्री देखें तो बेसिकली जितने भी यहाँ पे एडवोकेट्स थे वो रिक्वेस्ट करते थे कोर्ट से जनरली कि उन्हें जुडिशियल कस्टडी दी जाए उनके जो क्लाइंट्स हैं उन्हें, क्योंकि यहाँ पे जुडिशियल कस्टडी थोड़ी लीनियंसी होती है। जुडिशियल कस्टडी में पुलिस कस्टडी को यहाँ पे ज़्यादातर लोग इग्नोर ही करना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो पुलिस रिमांड में पुलिस इंटेरोगेट करती है प्रिजनर्स को, स्ट्रिक्टली उन्हें रिमांड में लेती है, तो इसलिए लोग इस पुलिस कस्टडी को इग्नोर करना चाहते हैं। लेकिन अब जो एडवोकेट्स हैं उनके पास यहाँ पे तीसरा ऑप्शन खुल गया है House Arrest को लेके, और इसी चीज़ के रिगार्डिंग वो कोर्ट से रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि उनके क्लाइंट्स को House Arrest दिया जाए। सो ये बाकी आगे कोर्ट के ऊपर है कि अगर वो सेटिस्फाई होता है क्राइटेरियाज को लेके सो वो ग्रांट कर सकता है। सो, मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जिस इन्फॉर्मेशन को आप यहाँ गैदर करने आए होंगे वो आपको मिली होगी। Have a great day.